दोस्तो आज की दुनिया में हम इंसानों के साथ साथ हमारे प्राइमेट्स भी रहते हैं जिने हम मंकी कहते हैं क्या आपको पता है कि बंदरों की एक हजार प्रजातिया है जिन में से कुछ गिने चुने ही हमने देखे होंगे आज के इस वीडियो में तो हम ऐसे मंकीज देखने वाले हैं जिनने आप पहली बार देखेंगे गुल्डन सनब नोजन मंकीज दोस्तो इस जिवों के उपर गूल्डन कलर के बाल होते हैं जो दिन की रोशनी में चमक उठते हैं मेल मंकीज के आखे नीली होती है यह जी वस चीन के कुछ इलाकों में पाये जाते है इनके ग्रूप में गरीब 200 से 600 मिंबर तक हो सकते है टेड़ शांक डूप यह दुनिया के सबसे कलरफुल मंकीज है यह सीर्ट कमबोडिया और वेतनम में ही पाये जाते है 19-60 साल तक इने कोई नहीं जानता था इने एक एंगल से देखा जाये तो ऐसा लग सकता है कि इनोंने कलरफुल कपड़ पैनके रख्या है इने क्वीन सब्द प्राइमेट्स भी कहा जाता है और लोकारी दोस्तो पिंक चेरे वाले इन मंकीज के सिर पर बाल नहीं होते इसलिए इने बाल नाम दिया है आमेजन के जंगलों में रहने वाले ये जीव ग्रूप बना कर पीड़ों की चूटियों में रहते है दोस्तो ये अजीब दिखने वाले बंदर छोटे होते है आप इनका साइज इस कोकनेट से कंपर कर सकते है ये बाकियों की तरह स्पेशल होते है आज से 50 साल पहले इने कोई ने पैचानता था लेकिन अभी इने स्टडी किया जाता है प्रूपसिस मंकीज दोस्तो इस मंकीज की नाग पाकी प्रजातियों से सबसे बड़ी है इसलिए इने इनके नाम से जाना जाता है सिर्फ बोर्नियों आइलन्ड पर बायन जाने वाले स्पेशी इस रियर है इनके और एक खासेत इनका पेड है जो किसी इनसान जैसा दिखता है वाइट फैस साकी दोस्तो इन मंकीज के नाम में ही इनकी पैचान चुपी है इस प्रजाति में सिर्फ मेल बंदरों के चेहरे ही सफेद होते है जिनमें इनसानों जैसी मूचे भी होती है या अपना पूरा दिन पेड़ो पर बिताते है इक में मार्मोसेट दोस्तो इन देखने पर ये बंदर कम की लहरी जादा लगते है इन छोटे मंकीज को सबसे पुराने प्राइमेट्स माने जाते है इसे के साथ ये सबसे छोटे भी है जो सिर्फ 6 इंचेस तक बढ़ सकते है लेकिन इनकी पूँच 9 इंचेस की होती है यानि इनके बोड़ी से भी लंबी स्क्विरल मंकीज या और एक मंकी है जिससे लोग की लेरी की जैसे कहते है ट्राफिकल फोरस में रहने वाले ये जीव सिर्फ 17 इंचेस तक बढ़ सकते है इनने पालदू बनाने के लिए लोग इनका व्यापार भी करते है जिसकी वज़े से ये प्रजाती आज खत्रे में है ब्लू मंकी इस मंकी के चेरे पे हलका सा ब्लू रंग दिखता है जिससे इसे ब्लू मंकी कहता है आफरिका के लोग और कोई जन जाती हैं इनने टेस्टी खाना समझते है जिससे इनकी संख्या दिन बर दिन कम होती जा रही है थैंक्यू प्रेंट्स मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ